हैलो प्रेंट्स जय मतादी कैसे हैं आप सब उमिद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे स्वास्थ होंगे मैं भी मज़े में हूँ बहुत अच्छे हूँ स्वास्थ और सुखी भी हूँ आप लोग के प्यार से और बस यहां पर मॉर्निंग का मैं का में स्टाइट कर दे रही हूँ क्योंकि हास्पेंट आफिस जाएंगे तो उससे पहले मैं क्या क्या करती हूँ वह सब मैं आज अपने के साथ चेयर कर रही हूँ मॉर्निंग का भी 6 बज रहा है और 6 बजे मतलब कि मैं सारी पांच में उठ गई थी तो ब्रस ब्रस कर ली और उसके बाद में थोड़ा सा चेहरा और अधो करके आगई हूँ सीदे में कीचिन में बना रही हूँ चाय भी बना रही हूँ और थोड़ा मोरा जो बिखरा हुआ में राद के दुख्रा ऐख अब रहा हूँ नहीं और पर शेट रहा हूँ सेट कर दूँगी और फिर आउंगी मैं चाय पी करके तो और जो कीचेन का काम है वो सब मैं करोंगी तो बस उसको करके और चाय में पी यहां पे आ गई हूँ और किचेन का जैसे कीश पनए की थी तो बस यहां पे चूला और स्लेप को साफ कर ले रही हूँ तो यह तो ऐसे मैं मॉर्निंग में ही कर लेती हूँ पर हजबन बोले की नहीं चलो बैठ कर पर ले चाय पी लेते हैं चाय का अनंद ले ले लेते हैं उसके बाद में अपना तुम काम करते रहा न मैं भी दूद के के क्या है के लिए बादिरोन शुट्मत बाधरोम के लिए रहे हूं तो यहां पानिया पानि दोनों ही लगाए टीज़णी निकाल देए और चार जबल करने के लिए दोक्तला के लिए ऑब अभी फोर आ यहां पे जगाने के लिए मैं बाथ्रूम में कपड़ा और लगा दूँगी क्योंकि नौ बजे से बातरूम में कपरे में बटल में पानी भर के रख दी गरम पानी जो कि पीने में कामता है तो बस वह टेबल पे रख करके आगई हुझा आंगन में और जारू से पानी देदे करके आंगन को मैं साफ कर ले रही हूं क्यूंकि चिरियाना किचन, बहुत गंदा करके रुख देती है। सुबा में कम से कम 10-15 चिरिया तो आही जाती है। तो अहीं गंदा करके रुख दी थी तो भस उसको धो करके सिधा आ गई हूं do नहीं कीचन पहलं किचन में किचन पहलत आंकर को यह बनारा हूं बना ले रही हूं और साथ में यहां पे प्याज एक काट करके लग रही हूं तो कि उसमें डालूंगी जब पीस करके वो पेस्ट तयार हो जाएगा जब आटा मिक्स करूंगी बेसन मिक्स करूंगी उस समय तो बस यहां पे प्याज भी काट कर रख ली और यहां पे मैं डाल तोड़ीन हूँ उस माइले चालीन दालू प्हाने और लुद्ध से तेयार कर लए बोहूती च आपने में अच्छा भी है प्हाने धक्त सुछंवा अधर हो सेमेखन, प्हयलेग पांव भी थाम इसके साथ थामी द्वादल ने लिया नियापत्त भून तो अच्छीमी नो पूली तो भी तो यहां पर रिम ने शूंची तो ने पर दे लियाई नाचन भून कर दूल कर देंगी तो उनको मैं कपड़ा तो देही दी थी बस यहां पर नास्ता उनको करवा दूँगी उसके बाद में वो कुछ तयारी करते हैं अपना क्लास व्लास का और जो भी बीच बीच में उनको कोई काम रहेगा तो वो भी मैं निप्टाते जाती हूं तो बस यह देखिए थोड़ा सा करके देखिए तो थोड़ा सा ग्रीन ग्रीन पर लाल लाल में थोड़ा सा गाजर लगा दिया अच्छा लग रहा था खाने में बहुत ही टेस्टी हूई थी तो बस यहाँ पर हजबन को मैं नास्ता दे दी और नास्ता दे करके चले आई हूं आंगन में जो भी कपर था सो इसको मैं धो लूँगी यहीं पे बैठ कर हलकिसी धूपी आ गई और आंगन धोई थी ना तो सूख भी गया है तो यहीं धूप में बैठ करके और मैं जो भी कपरे हैं सो सब मैं धो करके डाल दूँगी सूखने के लिए ताकि यह जैसे कि बारह एक बज़े तक तो इसको मैं मोर के हटा ही देती हूँ लगे हाथ तो बस इसको करके और उसके बाद में और जो काम है उसको मैं निप्टा हूँ करके प्लाइब च्लुप मैं च्ड़र करनाद में आद करá दो थाजयर थे ताकि उसको मैं धूटर चादा बार ज़ा खाला ऑटको मैं उसको प्रिद एक प्रिधा करे पनादा हूँ तो बस मॉर्निंग काया वो सा कम निप्टा करके आगे हुँ थोड़ा सा मैं बाल में तेल लगाई और साथ में कंगी करके और फिर जो काम है उसको मैं निप्टाऊंगे जैसे कि डस्टिंग तो मैं कर चुकी हूँ पर पोछा भी मैं नहीं लगाई और ये देखिए मिठाई मेरे साथ आ करके जैसे मैं सारी पहनी न तो आ करके वो सारी को खीच रही थी तो इसको बुला करके थोड़ा सा मैं प्यार कर ली और उसके बाद में इसका जो दाना है जो खाने के लिए मंगवाती हूँ इतना पेचैनी इसको राता न उस दाने का देखिए कैसे नोज रही पूरा पर नाखुन नहीं लगाती है वहां से उचल उचल करके खाती है हाथ पकड़के पर नाखुन कभी भी नहीं लगाती है बहुत समझदार है और इसकी बात भी आप सुनिएगा न तो मतलब आस्चरिक होगा कि यह बिली होकर कैसे इस तरह से बोलती है जैसे इसको मैं पर दाना खिला कर थोड़ा सा मस्ती मैं भी कर लेती हूं बहुत अच्छा लगता है तेंशन फ्री हो जाती हूं बहुत कुछी होती हुचे मतलब इससे मिल करके इसको थोड़ा सा प्यार करके तो बस यहां पर यह सब काम करके और बेट सीट को मैं अभी चेंज करूंगी इस आगे वाले रूम का बेट सीट में चेंज करूंगी बहुत दिनों से में बेट सीट को चेंज नहीं की थी तो अभी हस्ट्वेंट तो नास्ता करके अपना त्यारी कर रहे थे तो बस याद नहीं था मुझे कि मैं कप्राओं का आरन ही नहीं की थी तो बस यहां पर कप्रा करके आ गई हूं एरन कर लेती हूं कि मैंते अभाड़ान च specially हैं तो फिर से आ गई हूं मैं किटेन और हस्बनिवा चले गया है औफिस मैं भी नास्ता कर चुकी हो नास्ता कर के जो भी नास्ता का बर्दन बचा हुआ था ना चियसे चिलौला कीचेन के सलेप को और चुलह को साफ कर लोंगी क्योंकि थोरा मुरा छीटा होड़ा उता पड़ा हूद्य के क्याइब साफ कर लेती में ऑच्छा लगता है किचेन में काम करने में में, तो बस तो इसको मैं फिर से पलट दी जहां पे धूप था उसको धूप में डाल दी ताकि अच्छे से जल्दी से सूख जाए क्योंकि अभी क्या है ना कि बहुत ही करी वाली धूप हो रही है तो कपरा का कलर भी है ना तो खराब होने लगता है तो इसलिए जब भी थोड़ा सा हलका जहां पे धूप रहता है वहां पे डाल देती हूं ज्यादा डीप धूप में कपरा डीप वाला कपरा को नहीं डालना चाहिए तो बस अभी तो जब तक धूप में कपरा सुखेगा ना तब तक मैं पलटते रहती हूं कि यह जल्दी से सूख जाए तो वह भी काम कर ली और साथ में सिंक को अच्छे से धोकर के तब मैं चलूंगी आगे वाले डूम में तो किचन के काम को समेट करकी और आ गई हूँ इस रूम में और हस्बें यहीं पर बैठ करके त्यारी कर रहे थे तो उस समय में बैठ सिट को नहीं हटाई थी बस वो चले गए तो सोची की बेट सिट को हटा करके धो करके डाली देती हूँ इसको भी धूप में सुखने के लिए और इसके बाद मैं जाओंगी वहाँ हॉल में पोछा लगाने के लिए क्योंकि डस्टिंग का जारू का जो भी काम था वो सब कंप्लीट कर चुकी हूँ बस पोछा लगाना है हॉल में ही इस रूम में भी मैं सुखने में जब नहा रहा है थे न उसी समय में डस्टिंग और पोछा दूनों का काम कर ली थी पर हॉल का भी में नहीं की थी तो बस हॉल में पोछा लगा लोगी तो मेरा मॉर्निंग का छे से नो बज़े तक का यही रूटिंग रहेगा और बहुत बीजी रूटिंग रहता है मॉर्निंग में वैसे मेरा ही नहीं हर हाउस वाइप का यही रूटिंग रहता है तो बहुत छोटा छोटा क्लिप मैं आप लोग के साथ अज सेयर की क्योंकि जो भी की उसको पे थोड़ा थोड़ा करके सेयर की क्योंकि अगर जादा करके बिस्तार करके बनाती न तो वीडियो 15-20 मिनट का हो ही जाता काट काट के बनाती फिर भी 15 से 20 मिनर तक चला ही जाता पर बहुत छोटा छोटा क्लिप ले करके मैं की उमिद करती हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी हुई होगी तो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन को क्लिक जरूर कीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे तो चलिए आज के लिए यह ही वीडियो रहा मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई